अस्सलाम वालेकुम। मैं अपने व्लॉग में बात करती तो नहीं हूँ, लेकिन आज मैं मजबूर हूँ बात करने पे। ये एक स्विमिंग पूल है जो मेरे घर की बैक साइड, बैकयार्ड के साथ, जिस घर का बैकयार्ड है उनके घर में है, और मैं अपनी बालकनी से ये वीडियो बना रही हूँ। ये काफ़ी बड़ा स्विमिंग पूल है, तकरीबन आठ से दस फुट गहरा। इस स्विमिंग पूल को ये लोग कचरे से भरने की कोशिश कर रहे हैं पिछले चंद साल से। उसके बाद इसमें बारिश होती है, पानी जमा होता है। हम बदबू की वजह से तो तंग हैं, कचरे की वजह से भी तंग हैं। फिर उसमें जब पानी आ जाता है बारिश का और जो बदबू उठती है, उसने हमारा जीना मुहाल कर रखा है। इनके घर के इस बैकयार्ड को, ये एल शेप एक बड़ा घर है, इनके घर के बैकयार्ड को तकरीबन छः से सात घरों के बैकयार्ड जुड़ते हैं उनकी दीवारें। और खौफ व हरास है हर घर में, दो से तीन लोग डेंगू में भी मुब्तला हैं तकरीबन हर घर में। पूरी स्ट्रीट में इस गंदगी की वजह से खौफ है। पूरी स्ट्रीट के लोग इस से खौफ ज़दा भी हैं और इसकी इतला भी दे चुके हैं आला हुकाम को। डीसी साहब को भी इसके बारे में पता है, डेंगी ऑफिस में भी इसके बारे में पता है, सब स्टाफ जानता है, सब लोग जानते हैं कि इस घर के बैकयार्ड में क्या है। एमपीए साहब के पास भी इसकी फुटेज मौजूद है, उनको वीडियो भेज दी गई हुई है, लेकिन तीन महीने, दो तीन महीने में भी वो कोई कुछ नहीं कर सके, वो बेबस हैं। ये इनके घर में दरख्त हैं जी, जो इन्होंने अपने बैकयार्ड के चारों तरफ लगाए हुए हैं ताकि लोगों के घरों से इनके घर का लॉन नज़र ना आए। इन दरख्तों को काटने की इजाज़त नहीं है, इनकी शाखें हमारी दीवारों के साथ जुड़ती हैं और सब लोग जानते हैं कि दरख्तों के तनों के साथ जुड़ के बहुत सारे कीड़े मकोड़े, चूहे, छिपकलियाँ वो दीवार के साथ, दरख्त के साथ ऊपर चढ़ती हैं और फिर हमारे घरों में दाखिल होती हैं। लेकिन हम इन लोगों के अखलाक की वजह से कोई बात नहीं कर सकते। ये वापडा का ऑफिस का बैकयार्ड है, ये वापडा के ऑफिस की विंडो है और इस ऑफिस के तमाम लोग डेंगू में मुब्तला हैं और पिछले डेढ़ दो हफ्ते से वो इलाके में बिजली का काम नहीं कर सके।
पूरा इलाका, पूरी स्ट्रीट, पूरा मोहल्ला बेबस है। डीसी साहब बेबस हैं, एमपीए साहब बेबस हैं। वो क्यों इन कुर्सियों पे बैठे हुए हैं? वो क्या काम कर रहे हैं? कोई स्प्रे करने वाले नहीं आते। एक दफ़ा या दो दफ़ा स्प्रे के लिए लोग आए। जब हमने उनसे थोड़ी तफसील से बात की तो उन्होंने बताया, जी हमें फ्यूल नहीं दिया जाता, फ्यूल चोरी हो जाता है और हमें दवाई नहीं दी जाती, इतनी कम मिकदार में दी जाती है कि उसमें हम जब ढेर पानी डालेंगे पूरे इलाके को कवर करने के लिए तो वो बेअसर हो जाती है। किससे जाके पूछें? हॉस्पिटलों के क्या हालात हैं? किसी मीडिया चैनल पे उसको खुल के नहीं दिखाया जा रहा। सिर्फ यास्मीन राशिद साहिबा की फ़ुटेज दिखाई जाती है परवेज़ इलाही साहब के साथ। ये अज़रा बाजी हैं मेरे स्टाफ में, इनकी इजाज़त से मैं इनकी फ़ुटेज बना रही हूँ। ये छः दिन से डेंगू में मुब्तला हैं, बहुत तकलीफ़ में है अपनी उम्र की वजह से भी। ये मेरा बच्चा है, डेंगू में मुब्तला है, बहुत तकलीफ़ में है। मेडिसिन मिलना बहुत मुश्किल है और मुँह मांगी कीमत पे बेची जा रही है। पैनाडोल लाहौर से कहाँ चली गई, बल्कि पूरे पाकिस्तान से कहाँ चली गई? कौन ज़ख़ीरा अंदोज़ हैं जिन्होंने इसको, इसकी ज़ख़ीरा अंदोज़ी की हुई है और मुँह मांगे दाम पे बेच रहे हैं? ये वो दरख्तों की शाखें हैं जो हमारी छतों और हमारी दीवारों के साथ जुड़ी हुई हैं, लेकिन हम इनको काट नहीं सकते, ना काटने की इजाज़त है, इसलिए कि किसी की बदज़बानी कोई नहीं सुन सकता। जिसकी जिस कदर गलीज़ ज़बान ये लोग बोलते हैं वो कोई शरीफ लोग नहीं सुन सकते। अल्लाह ताला सबको अच्छे नेबर्स दे, अच्छे हमसाए दें। यकीन करें कि अच्छे हमसाए बहुत बड़ी नेमत है, ऐसी नेमत है जिनके लिए आप दुआ करते हैं कि ये हमेशा आपके साथ रहें। इतने अच्छे हमसाए जिनके लिए आप दुआ करें, ना कि बस ऐसे काम करने पड़े जो मैं इस वक्त कर, कर रही हूँ। मैं आ, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा कि मैं अपने नेबर्स की शिकायत को पब्लिक कर रही हूँ, लेकिन हम इनकी शिकायत पिछले पाँच छः साल में बहुत जगहों पे कर चुके। सारी शायद इससे रिलेटेड सारी ब्यूरोक्रेसी बे, बेबस है या वो काम करना नहीं चाहती। एम पी ए साहब बेबस हैं, वो भी कुछ नहीं कर पा रहे। हाँ, वज़ीर आला हाउस के बड़े बड़े हॉलों में बैठ के कुर्सियाँ लगा के मीटिंग्स कर रहे हैं, जलसे कर रहे हैं। हम क्या करें, हम किसको जाके कहें, हमें कुछ समझ नहीं आ रही। मेरा तो दिल चाह रहा है कि इस स्विमिंग पूल के इर्द गिर्द उनके कुर्सियाँ लगें, उनकी मेज़ें लगें और यहाँ पे वो सारे जलसे और मीटिंग्स की जाएं।
निकले ना ज़रा वज़ीर आला हाउस से बाहर, निकलें ज़हूर इलाही रोड से बाहर, आएँ इन इलाकों में, यहाँ बैठ के अपनी मीटिंग्स करें, आपको भी पता चले कि आम शहरी कैसे ज़िंदगी गुजार रहा है। जाएं ज़रा हॉस्पिटलों में, सरकारी अस्पतालों में जाएं और जाके देखें कि वहाँ के क्या हालात हैं। आप जो फिगर्स बता रहे हैं मीडिया पे वो सब गलत हैं। यास्मीन राशिद साहिबा ने अभी इतनी बीमारी काटी है, उनको शर्म नहीं आती इतना बड़े बड़े झूठ बोलते हुए? आपको अंदाज़ा है कि इस वक्त लाहौर में तकरीबन हर घर में या हर दूसरे तीसरे घर में कितने लोग डेंगू में मुब्तला हैं? आप निकलें बाहर, आप देखें परवेज़ इलाही साहब कि यहाँ पे क्या हो रहा है। आप देखें आपके स्प्रे, आपकी दवाइयाँ, आपके पेट्रोल्स, ये सब कौन चोरी कर रहा है और जिन घरों में ये चोरी होके जा रहा है उनका क्या बनेगा, उनके घरों का क्या बनेगा? ये लोग तो इस वबा से चंद दिनों में निकल जाएंगे, जिनकी लिखी है वो दुनिया से भी चले जाएंगे, लेकिन आपका क्या बनेगा? मेरा सवाल है आपसे, आपका क्या बनेगा? क्या होगा? आपके बच्चों का क्या होगा? आपकी आखिरत का क्या होगा? क्या होगा? अब तो आखिरत का इंतज़ार ही नहीं, अब तो हिसाब किताब दुनिया में होते हैं। क्या बनेगा इन लोगों का जो ये तेल और ये दवाइयाँ बेच के अपने घरों में पैसा लेके जाते हैं और उससे जायदादें बनाते हैं? क्या बनेगा उन लोगों का जिन जिन्होंने मार्केट से पैनाडोल को गायब किया हुआ है? क्या बनेगा उन लोगों का जो झूठ बोलते हैं मीडिया के साथ कि कितने पेशेंट हैं और क्या है? क्यों नहीं आप लोग हॉस्पिटलों में जाके देखते कि कितना पेशेंट है? क्यों नहीं हंगामी बुनियादों के ऊपर लाहौर में और जहाँ जहाँ पे डेंगू है इसके लिए काम किया गया है? हमने काम होते देखा है, हमने देखा है कि कैसे हफ्तों के अंदर लाहौर से या पंजाब से डेंगू को मुकम्मल तौर पे किस तरह ख़त्म किया गया है। हमने वो दौर देखा है, इसलिए आप हमसे झूठ नहीं बोल सकते, आप हमें नहीं कह सकते कि ये नहीं हो सकता। बिल्कुल हो सकता है, सब कुछ हो सकता है अगर आप करना चाहें तो। अगर आप अपने ऐशो अय्याशी छोड़ें और बाहर निकलें और आएँ, इन जगहों पे आके बैठ के कुर्सियाँ लगाएं और बात करें, निकलें ठंडे कमरों में से बाहर और आरामदेह सोफ़ों से उठें, उठ के देखें। सिर्फ चंद फुटेज चला के वन वन टू टू की और झूठ बोल के कि एक सौ अट्ठाईस केस थे, दो सौ केस थे, जी नहीं, सैकड़ों के हिसाब से लोग डेंगू में मुब्तला हैं जनाब, सैकड़ों के हिसाब से। लेकिन आपका सेक्रेटरीट, आपके सेक्रेटरीट के दफ्तर, आपकी मोहल्लों और इलाकों के दफ्तर, कहीं कोई काम नहीं हो रहा, सिर्फ वक्त गुजारा जा रहा है। वक्त गुजर जाए, वबा निकल जाए, मौसम आगे चला जाए और उसके बाद सब ठीक हो जाए।
आज अगर ज़मीर है और जो लोग मेरा ये व्लॉग देख रहे हैं, अगर उनके पास ज़मीर है और वो साहिब इक़्तिदार हैं, उनके पास ताकत है कि वो ये सब कुछ कर सकते हैं, तो मेरा सवाल है वो ज़रूर सोचें, सोचिएगा ज़रूर कि काम हो भी सकते हैं क्योंकि हमने होते देखे हैं। फिर लोग याद करते हैं उस वक्त को जब इसको कंट्रोल किया गया था और मौजूदा वक्त को यास्मीन राशिद साहिबा इमरजेंसी लगाएं अस्पतालों में और देखें और सही फिगर्स दें कि पंजाब में डेंगू का क्या हालात हैं। आप सिर्फ शाबाश लेने के लिए परवेज़ इलाही साहब के साथ पास चली जाती हैं और खड़ी होके हंस हंस के आप लोगों को शर्म नहीं आती हंसते हुए? आप लोगों को ये सारा कुछ करते हुए शर्म नहीं आती कि आपकी आवाम कीड़े मकोड़े हैं ना, हम हम इंसान तो हैं ही नहीं। Middle class, upper middle class, गरीब लोग अब तो सब एक बराबर होते चले जा रहे हैं। सबके लिए आपका एक ही मामला है, ठीक है, क्योंकि आपके पास तो इस वक्त कुर्सी है ना, तो कुर्सी तो किसी के पास नहीं, कुर्सी तो सिर्फ एक ही है और वो अल्लाह की कुर्सी है। समझे ना? सवाल का जवाब ज़रूर दीजिएगा।
और हमारे हलके की कुर्सी pti के पास है।